Hello students, welcome back to elitetutorsbooksolution. चलिए इस वीडियो में हम कंटिन्यू करने वाले हैं विभाग दो का सेकेंड पार्ट है और इसमें हम जो कविता देखने वाले हैं वो है सेकेंड कविता योगी सर्वकाळ सुखदाता। ये जो भी वीडियो बन रहा है फर्स्ट पार्ट ऑलरेडी हो चुका है, सेकंड पार्ट बन रहा है, सारे कविता कवर होने वाले हैं, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट है, शायद से ये आप अभी तक समझ नहीं पा रहे हो। एट Marks अगर आपको स्कोर करना है तो जो भी इस वीडियो में आपको देखने को मिल रहा है सारे चीज़ आप बाय हार्ट करके तैयार रहिए। बोर्ड एग्जाम में आपका एट Marks मिलना ही मिलना है। फिर से याद दिलाओ कि सिक्सटीन Marks ऑलरेडी हमने कवर किया है, वो भी अगर आप प्रिपेयर करते हो तो सिक्सटीन और ये एट, ट्वेंटी फोर Marks आपका इंतज़ार कर रहा है बोर्ड एग्जाम में। सीरियस हो जाइए प्लीज़। और जो भी वीडियो में दिख रहा है आपको फर्स्ट पार्ट हो चुका है, सेकेंड पार्ट में जो आपको दिखने वाला है आज के दिन, प्लीज़ आप इसे रेडी कर लीजिए, बाय हार्ट कर लीजिए, टाइम निकाल के प्लीज़। चलिए शुरू करते हैं। इस, अ, वीडियो में हम इसका अर्थ देखेंगे, जो भी क्वेश्चन आता है प्रश्न क्रमांक टू दो आ में। और मैंने पहले वीडियो में थोड़ा डिटेल में बताया कि किस टाइप के क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम में पूछे जाते हैं। यहाँ पे हम सिर्फ क्या करने वाले हैं, समझने वाले हैं। तो चलिए ये कविता का हम अर्थ और ये सारी चीज़ देखने वाले हैं। सबसे पहला प्रश्न यही पूछा रहता है वहाँ पे कि प्रस्तुत कवितेचे कवि, तो इस क-, संत कवि के जो कवि हैं वो हैं संत एकनाथ महाराज। तो आपको ऐसा लिखना है। कवितेचा विषय, इस कविते का विषय क्या है, तो संत एकनाथ महाराजांचा हा अभंग, अभंग मतलब वही संतवाणी। तो संत एकनाथ महाराज का ये जो अभंग है, मतलब ये जो संतवाणी है, योगी पुरुषाचे महत्व सांगणारा आहे। तो हमारे जीवन में योगी पुरुष का महत्व कितना होता है, उसका महत्व इस अभंग में, इस संतवाणी में बताया गया। तो यही उसका विषय है। उसका तीसरा क्या है, काव्य पंक्तींचा सरळ अर्थ। अब यहाँ पे कुछ भी, कोई भी मतलब दे सकता है, जैसे यहाँ पे दो लिखा है, एग्जाम में कुछ भी आ सकता है, यहाँ पे टू रहेगा तो एग्जाम में कोई भी दो आ सकता है। तो हम इसका एग्जाम्पल यहाँ पे देखने वाले हैं, तो मतलब इसको समझने वाले, इसका अर्थ यहाँ पे लिखने वाले हैं। यहाँ पे आपको लिखना है सरल अर्थ करके। तो क्या लिखा देखिए, जेवी चंद्रकिरण चकोरांशी, चलिए यहाँ पे लिख लेते हैं। तो क्या लिखा देखिए कि जेवी चंद्रकिरण चकोरांशी पांखोवा जेवी पिलियांसी जीवन जैसे का जीवांसी तेवी सर्वांसे मृदुत्व। अब इसी का अर्थ आपको यहाँ पे समझ भी लेना है, अगर आपने पोएम में समझा है पहले भी तो भी कोई बात नहीं। यहाँ पे संत एकनाथ म्हणतात, संत एकनाथ इस दो चरण से क्या बताना चाहते हैं कि जेवी चंद्रकिरण चकोरांसी मतलब ज्याप्रमाणे चकोर पक्ष्याला चंद्रकिरण प्यायला हवे असते, क्योंकि चकोर पक्षी जो है काल्पनिक पक्षी, वो चांद का जो रोशनी है उसको पीकर उसको पीकर वो जिंदा रहता है। तो जिस तरह चंद्र किरण की ज़रूरत है चकोर पक्षी को, तो ज्याप्रमाणे चकोर पक्ष्याला चंद्र किरण प्यायला हवे असतात किंवा पांखोवा जीवी पिल्यांसी, मतलब जिस तरह पक्षी जो होती है उसके जो छोटे छोटे बच्चे होते हैं उसके वो पक्षी क्या करता है, अपने पंखों के अंदर उसे दबा के रखता है, उसका सहारा मतलब उसका उनको उनकी रक्षा करता है। तो उन बच्चों के लिए वो सहारा, पंख जो उसका है वो सहारा रहता है। वही यहाँ पे है कि एक तो है कि जिस तरह चकोर पक्षी को चंद्र किरण की ज़रूरत है और जिस तरह छोटे छोटे पिल्ले जो होते हैं पक्षी के, उनको अपने माँ के पंखों के के सहारे का ज़रूरत है। तो वही यहाँ पे लिखा है कि ज्याप्रमाणे चकोर पक्ष्याला चंद्र किरण प्यायला हवे असतात किंवा लहानग्या मतलब छोटे पिलांना जसे पक्षिणीचे पंखांचा आसरा असतो। जीवन जैसे का जीवांशी, और जितने भी जीव हैं, जितने भी सजीव हैं, जितने भी यहाँ पे लिविंग थिंग्स है, उनके लिए जीवन मतलब पानी, यहाँ पे पानी है जीवन का मतलब जिस तरह ज़रूरी है, जितने भी सजीव इस दुनिया में है सबको पानी की ज़रूरत है, जीवन की ज़रूरत है। तो पाणी जसे सर्व जीव मात्रांना जीवनदायी असते। अब यहाँ आखिर में संत एकनाथ क्या बोलते हैं कि याप्रमाणे या तेवी सर्वांसे मृदुत्व, उसी तरीके से योगी पुरुष जो होता है वो सबके साथ मृदुत्व होता है, या ज़रूरत वाला इंसान होता है, उसका स्वभाव मुला मऊपणा होता है, एकदम सॉफ्ट इंसान होता है वो। याप्रमाणे योगी पुरुषाचा मनाचा मऊपणा, कोमलता सर्वांना हवीशी वाटते, या होना चाहिए। तो योगी पुरुष का साथ अपने जीवन में होना चाहिए। इसके बाद जो प्रश्न पूछता है, चौथा प्रश्न, देखिए टोटल छः लिखा है, आप जानते हो पांच पूछा जाएगा कोई भी। चौथा प्रश्न क्या हो सकता है कि प्रस्तुत कवितेतून मिळणारा संदेश, आपको क्या संदेश ये कविता दे रहा है। वहां पे विषय था, यहाँ पे संदेश आपको पूछा है। महाराष्ट्र ही संतांची भूमि आहे। हम जानते हैं, हमने बहुत सारे संतों के बारे में सुना है। तो महाराष्ट्र ही संतांची भूमि आहे, महाराष्ट्र ये संतों की ज़मीन है, समझिए। योगी पुरुष आपल्या उपदेशाने सामान्य जनांचा उद्धार करतात। हम सब जानते हैं कि अगर एक सही योगी पुरुष है तो उसके उपदेश से, उसकी बातों से हमारे जीवन में बदलाव आ जाता है और हमारा उद्धार हो जाता है। हमारे जीवन की जो धड़पड़ है वो रुक जाती है, हम एक एक थम जाते हैं, एक सुकून हमारी ज़िंदगी को मिल जाता है। तो योगी पुरुष आपल्या उपदेशाने, उनका जो भी ज्ञान है उस ज्ञान से सामान्य जनांचा, आम इंसान का भी, आम से आम, खास से खास जो भी आ जाएगा उसके सामने, सामान्य जनांचा उद्धार करता, तो उनका कल्याण करता है। ये चीज़ हमको वहाँ पे संदेश मिल ही रहा है। और भी क्या है देखिए, त्यांच्या उपदेशाचे पालन करावे, तो हमें उनके उपदेश का पालन करना चाहिए।
योगी पुरुषाचा सानिध्याने, अगर योगी पुरुष का साथ है आपके पास, अगर योगी पुरुष का सहारा है आपके ऊपर या आपके साथ या उनका आशीर्वाद है आपके ऊपर, तो भावसागरापासून सुटका करून घेण्याचा मनोबल मिळते। तो हम जो इस भावसागर में, इस दुनिया की जो अलग-अलग बंधनों में बंधे हुए हैं ना, उससे छूट जाएगा। मतलब हम जो सुबह से लेके शाम तक बिजी होते हैं, ये करना है, वो करना है, इतना पैसा कमाना है, वो ऐसा करना है, योगी पुरुष कुछ ऐसी बातें बोलता है कि हमारे जीवन की जो धड़पड़ है ना, वो थम जाती है, एक अच्छा सुकून मिलता है। तो उसकी ताकत हमको तभी मिलेगी, मन में वो जो बल है वो तभी मिलेगा जब हमारा साथ जो है योगी पुरुष करेगा। तो योगी पुरुषाच्या सानिध्याने भावसागरापासून सुटका करून घेण्याचे मनोबल मिळते व मन शांती मिळते और मन को हमारे एकदम अच्छी शांति मिलती है। तो असा संदेश कवितेतून आपल्याला मिळतो। तो ये संदेश, इस तरीके का संदेश इस कविता से हमको मिलता है, इस अभंग से हमको मिलता है। फिर ये प्रश्न रहेगा कि कविता आवडण्याची वा न आवडण्याची कारणे। तो पसंद है तो भी कारण बताइए, ना पसंद तो भी कारण बताइए। मैंने बोला दोनों भी राइट है, आपको पसंद आना ही चाहिए ऐसा भी नहीं है, लेकिन कारण दोनों के लिए बताना है। तो ऑब्वियसली हमें अभंग क्यों नहीं पसंद आएगी। तो यहाँ पे देखिए हम क्या लिखे कि संत एकनाथ महाराजांनी योगी पुरुष आणि पाणी यांची तुलना करून योगी पुरुषाचे श्रेष्ठत्व या काव्यरचनेतून प्रभावीपणे वाचकांच्या मनावर ठसविले आहे। मतलब संत एकनाथ महाराज क्या, क्या कर रहे हैं कि योगी पुरुष और पानी का जो तुलना है उसको बताकर योगी पुरुष की जो श्रेष्ठता है, महानता है, इस काव्य रचना से, इस कविता के द्वारा प्रभावी पड़ने से, ऐसा नहीं कि आराम से, अच्छे एकदम प्रभावित होकर वाचकांचा जो जो पढ़ने वाले लोग हैं उनके मन पे ठसा दिया है, जमा दिया है कि किस तरह योगी पुरुष जो है वो हमारे जीवन में ज़रूरी है। फिर देखिए क्या बोला कि योगी सर्वकाळ सुखदाता असतो, ही बाब कवीने सोदाहरण व सोप्या भाषेत पटवून दिली आहे। मतलब योगी सर्वकाळ सुखदाता असतो, योगी पुरुष जो है वो हर बा-, हर वक्त आपके लिए क्या है, वो सुखदाता है। ये बात जो है, इंपॉर्टेंट बात जो है, ये कवि ने उदाहरण के साथ एक आसान भाषा में हमें बता के दिया है, समझा के दिया है। सामान्य जनांना योगी आत्मज्ञानाने त्यांचा उद्धार करतो। सामान्य इंसान को योगी क्या करता है, अपने आत्मज्ञान से, उसके ज्ञान से उनका कल्याण करता है। हा विचार मनाला भावल्यामुळे, ये विचार मन को अच्छा लगा, भावल्यामुळे मला ही कविता खूप आवडली। तो इतना लिखना पड़ेगा स्टूडेंट्स, 2 Marks है, ऐसा नहीं कि आप एक दो लाइन में ख़त्म कर देंगे। तो आप एक बार वापस देखोगे पीछे, रि-, पीछे रिवाइंड करके तो आपको समझ में आ जाएगा, पीछे वीडियो जाके एक दो बार पढ़ने से आपको समझ में आ जाएगा। फिर आपको बाय हार्ट ही करना पड़ेगा, उसके बाद लिख के प्रैक्टिस करना पड़ेगा। इतना करते हो तो आपके लिए फिक्स हो जाएगा 8 Marks, एटलीस्ट आपको पता है तो आपको करना चाहिए।
चलिए इसके बाद ये प्रश्न भी आ सकता है कि प्रस्तुत कवितेतील शब्दांचा अर्थ आता है ज़्यादातर। तो देखिए, मळ मतलब घाण, पांखोवा पक्षिणीचे पंख, मधुरता मतलब गोड़ी मीठा, उदक मतलब पानी, और जीवन जो पढ़ा था हमने वो भी पानी है। चलिए ये सब होने के बाद फिर से वही बात है कि कविता में, अभंग में, संतवाणी में और भी बहुत सारे चरण हैं और भी बहुत सारे ओड़ी हैं, उनका क्या होगा। तो हमने देखा था पहले वीडियो में भी, इस वीडियो में भी देखेंगे। इसका दो का हो चुका है कविता में भी पीछे हमने पढ़ा है। यहाँ से लेके यहाँ तक सबका मीनिंग एक बार देख लेंगे। वही मीनिंग आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे लिखना रहेगा। अगर यहाँ पे दूसरा अगर कोई ओड़ी आता है तो उसका सरल अर्थ आपको वहाँ से लिखना है। तो ये हमने कंप्लीट कर लिया है यहाँ पे। अब यहाँ से हम शुरू करेंगे, तो यहाँ से शुरू करेंगे। तो पहला है जड वरी वरी शाडी मळ, योग्य सबाह्य करी निर्मळ, उदक सुखी करी एक वेळ, योगी सर्वकाळ सुखदाता। तो देखिए जड़ मतलब पानी, अगर आप नहाते हो, बाथ लेते हो, तो वो ऊपर से वरी वरी मतलब ऊपर से शाड़ी मळ आपके मैल को, आपके बॉडी के ऊपर के डर्ट को क्या करता है, ख़त्म कर देता है, हटा देता है, वो धुल देता है। ऐसा समझिए, ऐसा समझिए मतलब यही है, शाड़ी मतलब धो देना। तो जल क्या करता है, ऊपर से आपके बॉडी को साफ करता है, लेकिन ऊपर से जितने लोग साफ सुथरे दिखते हैं वो अंदर से थोड़ी साफ होते हैं। इस दुनिया में बहुत सारे लोग ऊपर से साफ दिखते हैं पर अंदर से कपटी भी होते हैं। तो योगी क्या करता है, योग्य सबाह्य करी निर्मल, आपको सबाह्य मतलब अंदर से भी और बाहर से भी आपको क्या करेगा, निर्मल कर देगा, मुलायम मतलब एकदम सॉफ्ट कर देगा, साफ कर देगा आपको। क्योंकि अगर एक योगी पुरुष का, एक अच्छे पुरुष का आपको साथ मिलता है तो वो आपको ऐसी ऐसी बातें बता देगा कि आपके अंदर की बुराइयां सब चली जाएंगी और आप अंदर से और बाहर से दोनों से साफ हो जाओगे। तो इसीलिए बोला कि पानी जो है वो ऊपर से आपके मैल को साफ करता है, लेकिन योगी अंदर और बाहर दोनों से साफ करेगा। तो यहाँ पे वही लिखा कि पाणी वर वरचे डाग किंवा मळ धुवून टाकते, पण योगी सर्वांचे सर्वांची मने अंतर्बाह्य, अंदर से और बाहर से निर्मळ करतो, मतलब साफ कर देता है, ये समझिए। उदक सुखी करे करी एक वेळ, और पानी अगर आपको प्यास लगा है और आप पानी पीते हो तो वो उस टाइम एक बार आपको सुखी देगा, सुख देगा। योगी सर्वकाळ सुखदाता, लेकिन एक योगी पुरुष का साथ आपको मिला, अगर आपने अंदर से योगी पुरुष के साथ की वजह से, उसके ज्ञान की वजह से आपका अंदर का जितना भी छल कपट नफरत जले सब निकल जाता है, तो सारे जिंदगी आपको सुख ही सुख मिलता है। तो यहाँ पे वही लिखा है कि पाणी एक वेळ प्याल्यास यानी पीने पे जीवाला आनंद दे दो, अपने जीवन को या अपने प्यास को या अपने उस पल को क्या करता है, वो खुशी देता है। परंतु योगी सर्वांना पूर्ण वेळ किंवा सर्वकाळी सुख देणारा असतो, लेकिन योगी पुरुष आपको पूरे समय के लिए या हमेशा के लिए आपको क्या देता है, सुख देता है। इसके आगे देखते हैं, उदकांचे सुख ते किती सवीची क्षणे तृषिते होती। योगिया दे स्वानंद तृप्ती सुखासी विकृति पै नहीं। तो देखिए इसका अर्थ ऐसा है कि उदकांचे सुख ते किती, पानी जो आप पियोगे उसका सुख कितना है, कब तक है। सवेची क्षणे तृषिते होती, जब आप प्यासे रहते हो तो पीने के क्षण में ही उसका सुख होता है। मतलब जब आप पीते हो, सवेची मतलब पीना, उसका सेवन करना, तृषिते मतलब जब आप प्यासे रहते हो, तो जब आप प्यासे रहते हो तो उस क्षण, उस पल जब आप उसका सेवन करते हो तब तक उसका सुख रहता है, तब तक आपको अच्छा लगता है। जब आप बहुत प्यासे हो और आपने पानी पिया तो आपको अच्छा लगा, लेकिन फिर बाद में क्या वापस प्यास नहीं लगती आपको? वापस प्यास लगती है। तो एक बार पानी पीने से आपकी प्यास पूरी ज़िंदगी की नहीं बुझ जाती है। तो वही बोला कि उदकान से सुख ते किती, यानी पानी पीने से प्यास बुझने का जो सुख है वो कितना है। जब सेवन करोगे उसी पल तक है, आप जब प्यासे रहोगे और आप सेवन करोगे उसका तभी प, उसी पल तक है। योगिया दे स्वानंद तृप्ति है, लेकिन योगी से अगर आप मिलते हो, योगी पुरुष से, और उसके सहवास से, उसकी बातों से, आपको उसके ज्ञान से जो चीज़ मिलेगा वो आपको पूरी ज़िंदगी खुश कर देगा। स्वानंद तृप्ति मतलब आपका मन पूरा एकदम आनंदित हो जाएगा, एकदम आत्मा आपका खुश हो जाएगा। सुखाशी विकृति पय नहीं, और वो सुख जो भी आपको मिलेगा उसमें कोई विकृति नहीं रहेगी, मतलब उसमें कोई समझिए गलती नहीं रहेगी, उसमें कोई नाश नहीं होगा, वो सुख खत्म होने वाला सुख नहीं रहेगा, वो हमेशा आपके साथ रहेगा सारी ज़िंदगी जब तक आप यहाँ इस दुनिया में रहते हो। तो तहानलेला माणूस पाणी प्याल्यावर फक्त त्या क्षणी तृप्त होतो, तो उसी वक्त तक उसकी प्यास बुझती है, त्याला त्या क्षणाचे सुख मिळते, उस पल का उसे सुख मिलता है। पण योगी परम सुख देतो, लेकिन योगी क्या करेगा, आपको परम सुख देगा। अक्षय मतलब न मिटने वाला, न नाश होने वाला, न संपणारा, न खत्म होने वाला अखंड आत्मसुख देतो। योग्याने दिलेल्या सुखाला क्षय नाही, यही है सुखाशी विकृति पय नहीं। योगी पुरुष के से दिया हुआ जो सुख है उस वो नाश होने वाला नहीं है। उसी को लिखा जाता है कि त्यात कोणी कोणतीही विकृती नाही, ते सुख अक्षय है, मतलब बगैर नाश होने वाला सुख है वो। चलिए आगे देखते हैं। उदकाची जे मधुरता, यानी उदकाची मतलब पानी की जो मधुरता है, मिठास है, ते रसनेसीची तत्वता। पढ़ लेते पहले। योग्यांचे गोडपणा पाहता होय निविविता सर्वेंद्रिया। तो देखिए क्या लिखा है कि उदकाची जे मधुरता, यानी पानी की जो मिठास है या पानी की जो प्यास है या पानी पीने से, से जो आपको सुख मिलेगा, उसकी हकीकत, तत्वता मतलब उसकी जो हकीकत है वो कब तक है, रसने सिची, जबान तक है, मतलब जीभ तक है। मतलब जब आप पानी को पियोगे और अपने ज़बान पे पानी को रखोगे तब तक उसके मधुरता की, उसकी हकीकत, उसके गोड़ी की, उसके मिठास की, उसके प्यास की सच्चाई तब तक है।
योग्यांचे गोडपणा पाहता, लेकिन अगर योगी पुरुष की की बातें या उनका सहवास से जो आपको फ़ायदा होने वाला वो अगर आप देखोगे तो होए निविता सर्वेंद्रिया, तो सारे जो इंद्र हैं आपके, सारी जो ख्वाहिशें हैं वो सारी की सारी ख्वाहिशें सब शांत हो जाएंगी, ख्वाहिशें शांत हो जाएंगी। मतलब आप जीवन में एकदम थम जाओगे, रुक जाओगे, सुकून मिल जाएगा आपको। आपके काम खत्म, आपके काम नहीं होंगे ऐसा नहीं, सारे काम होंगे, पर आपकी जो धड़पड़ है, बेचैनी है, वो सारी चीज़ दूर हो जाएंगी। तो उदक यानी पानी की जो मिठास है उसकी सच्चाई जो है वो जीभ तक है, जब जीभ पे रहेगा, जब ज़बान पे या मुंह में रहेगा। लेकिन योगी पुरुष की जो गोड़पना है, उसका जो सहवास है, उससे जो आपको सुकून मिलने वाला है, उसको अगर आप देखते हो तो आपका जितना भी इंद्र है, जितनी भी ख्वाहिश है, जितनी भी नफ्स है, आपकी सारी शांत हो जाएगी। तो वही लिखा है कि देखिए, पाण्याची गोडी फक्त जिभेला तृप्त करते, पानी की जो मिठास है वो सिर्फ आपके जीभ को क्या करेगा, तृप्त करेगा और समाधान देगा। परंतु योगी पुरुषाने दिलेला गोडवा सर्व इंद्रियांना शांत करतो और समाधान देतो। चलिए इसके आगे देखते हैं। चलिए अब ये दो लाइन और लास्ट के और दो लाइन है जो इंटरकनेक्टेड है। जैसे यहाँ पे क्या लिखा है कि मेघ मुखे अधपतन, मतलब बादलों के मुख से अधपतन, मानी बादलों का टूटकर ज़मीन पे आना या बादलों से बरसात जब होता है तो वो पानी जिस तरह बरस के नीचे आता है, तो मेघ मुखे अधपतन उदकांचे देखोनी जान, उदक मतलब पानी, तो मेघ के मुख से जो पानी है वो देखकर उसको जानकर कि वो अधपतन हो रहा है, वो ज़मीन पे आ रहा है, अधपाते गिरते ही निवती जन, जितने लोग हैं सब खुश हो जाते हैं। क्यों खुश होते हैं? क्यों आसमान से पानी बरसने के बाद इसको देखते हैं लोग और समझते हैं और खुश क्यों हो जाते हैं? गिरने के बाद हर इंसान खुश क्यों होता है, खास करके किसान? क्योंकि अब वो जानता है कि फसलें उगेंगी और अन्न दान होगा, मतलब अनाज उगेगा और सबको मिलेगा, सकळांशी मतलब सबको फिर अनाज मिलेगा। तो अनाज पानी की खुशी के लिए हम इंतज़ार करते हैं कि बादल बरसे। तो जिस तरह यहाँ पे बादल आसमान से पानी को नीचे की तरफ भेजा है, ज़मीन की तरफ, और हमें खुश कर दिया है, हमारी भूख को मिटा दिया है, उसी तरह इसके बाद वाला जो सेंटेंस है इससे कनेक्टेड रहेगा। तो पहले ये एक बार देख लेते हैं कि ढगातून पाणी खाली जमिनीवर पडते, मातीवर पडलेल्या पाण्यातून अन्नधान्य निर्माण होते, मतलब अनाज उगता है। म्हणजे ढगातून पडणारे पाणी पाहून लोग खुश होतात। इसीलिए लोग खुश होते हैं जब जब बादल से बरसते हुए पानी को देखते हैं, त्यांचे मन समाधानी होते, तो उनका मन समाधानी होता है। तो यही चीज़ जब कनेक्ट करेंगे इसके लास्ट के दो लाइन से तो वो इस तरह है, तैसे उसी तरह योगियासी खालूते येणे, एक योगी पुरुष का खालूते मतलब दूसरा लोक छोड़ के पृथ्वी लोक पे आना, खाली आना, जे इहलोकी जन्म पावने, जो इस इहलोक में, ये जो मृत्यु लोक है, धरती जो है, वहाँ पे जब इनका जन्म होता है, मतलब भगवान भेजता है उनको रूप दूसरे अवतार में, क्योंकि लोग यहाँ पे परेशान हैं, लोग यहाँ पे बहक चुके हैं, तो उनको यो, योगी पुरुष क्या करता है, एक सच्चाई बताता है। तो उसी तरह जब आसमान से समझिए या स्वर्ग लोक से समझिए, वहाँ से योगी नीचे आता है, मतलब ज़मीन पे आता है, धरती पे जब उसका जन्म जब उसका जन्म होता है, या वो इह लोक में, इस हमारे लोक में क्या करता है, वो जन्म लेता है। पावने मतलब जन्म लेना। तब क्या होता है कि जन निविवी श्रवण कीर्ते, और जब वो जन को यानी लोगों को अपनी श्रवण कीर्तने, अपने बातों को, अपने ज्ञान को वो निववी करता है, उनमें डालता है, उनमें पहुंचाता है, तब निज ज्ञानाने, उसके ज्ञान से हमारा उद्धार हो जाता है। जिस तरह बारिश से इंसान का कल्याण होता है, धन धान्य मिलता है, अनाज मिलता है और वो खुश होता है, उसी तरह योगी पुरुष का भी ज़मीन पे आना बादलों जैसा, यहाँ पे हमें इसलिए खुशी मिलती है क्योंकि उसके ज्ञान से, उसके श्रवण, उसकी बातों से हमें, उसके ज्ञान से हमारा क्या हो जाता है, उद्धार हो जाता है। तो वही लिखा कि त्याप्रमाणेच योगी पुरुष जेव्हा खाली धरतीवर येतो, म्हणजेच तो जेव्हा इहलोकात मतलब मृत्युलोकात जन्म घेतो, ये हमारा मृत्युलोक है क्योंकि यहाँ पे जो भी आएगा उसे मृत्यु होना ही है। तेव्हा त्याच्या बोलण्याने, उसके बातों से श्रवण कीर्तन, त्याचे बोल ऐकण्याने, सुनने से, त्याच्या संकीर्तनाने मतलब उसी तरह संकीर्तन मतलब उसी अच्छी बातें, भगवान से जुड़ी हुई बातें, लोकांनी मने समाधानी, लोकांची मने समाधानी होतात। तो लोगों की मन जो है वो समाधानी हो जाता है। और योगी पुरुष आत उसके निज ज्ञान से मतलब उसके आत्मज्ञान से, तो योगी पुरुष आत्मज्ञानाने समस्त लोकांचा समाजाचा उद्धार करतो, सारे लोगों का और समाज का क्या करता है, उद्धार करता है। तो इसमें से जो भी आपको चरण, जो भी आपको कविता का लाइन मिलेगा एग्जाम में, आप ये मीनिंग जो यहाँ पे लिखा है आप लिख सकते हो। तो चलिए अब एक चीज़ और बचा है मीनिंग, क्योंकि ये भी पूछा जा सकता है। सारे रूल्स मैंने फर्स्ट पार्ट में बताया है। तो जेवी मतलब ज्याप्रमाणे, पंखोवा मतलब पक्षिणीचे पंख, पिल्यांसी मतलब पिल्लांशी बच्चों से, जीवन पानी, जैसे जसे, जीव प्राणी मात्र मतलब सजीव, तेवी उसी तरह त्याप्रमाणे, मृदुत्य मऊपणा कोमलता, जड़ पानी, ब्लैक में आ जाएगा स्टूडेंट्स, गलती हो गया। वरी वरी ऊपर ऊपर से, वरु वरुण वरुण, शाड़ी मतलब धुते धुणे, मळ मतलब घाण, सबाह्य आतून व बाहेरून, निर्मळ स्वच्छ करना, उदक पानी, सर्व काळ मतलब सर्व समयी सर्व वेळ, सुखदाता आनंद देणारा, सवेची सेवन केल्याने, सवेची आप इसके पहले वाले में देखो अंकिला में दास तुझा, वहाँ पे तुरंत है लगेज, तो ये अकॉर्डिंगली आपको देखना है। अगर ये पोयम पूछा है और सवेची पूछा है तो आपको सेवन बताना पड़ेगा। तृषिते तहानलेला, स्वानंद तृप्ति आत्मानंद, आत्मानंद मतलब पूरे आत्मा को आपको सुख मिल जाएगा।
विकृति चुकीचे वागणूक मतलब नाश नहीं होगा उसमें। पै बरे क्या एक सेंट एक बोल है। मधुरता गोडी माधुर्य रसना जीभ तत्वता विचारशीलतेप्रमाणे मतलब हकीकत उसकी एक रूल कानून। निवविता संतुष्ट करने शांत करने कलर का मिस्टेक। सर्वेंद्रिया सारे इंद्र जितने भी आपके सर्वांगला मतलब सर्व अंग को शांति मिल जाती है चुप हो जाता है इंसान शांत हो जाता है। मेघ ढग मुखे तोंडाने अधपतन खाली येणे कोसळणे। निवती आनंदी जन लोक समाज जान अधपाते का मतलब भी नीचे होता है। जान मतलब जानकर जाणून सकळांशी मतलब सर्वांना सगळ्यांना। तैसे मतलब उसी तरह खालूते खाली नीचे निज ज्ञान आत्मज्ञान और उद्धरी उद्धार करने। तो चलिए यहाँ पे फिर से ख़त्म हो रहा है ये सेकंड वाला कविता। आगे और भी कविता पता है, इसको आप हल्के में मत लीजिए स्टूडेंट्स, इसको सीरियसली लीजिए क्योंकि आठ Marks आपको ये देगा, ज़रूर देगा। इसके लिए मेरा रिक्वेस्ट है कि इसको ख़त्म करिए और प्लीज़ कमेंट्स में बताइए कि आप ये कर रहे हो या नहीं कर रहे हो, क्योंकि आगे की वीडियो और बाकी है स्टूडेंट्स। चलिए मिलते हैं आगे की वीडियो में। Thank you very much.